नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। और इस समय एस एस राजामौली के निर्देशन में बनी फिल्म ट्रिपल आर रिलीज होते ही ऐसा माना जा रहा था कि बॉक्स ऑफिस पर The Kashmir Files का जलवा कायम नहीं रहेगा और ट्रिपल आर उसे मात दे सकती है। लेकिन बात अगर सत्ताईस मार्च यानी कि फिल्म के सत्रहवें दिन की करें, संडे की करें, तो लगातार ये बॉक्स ऑफिस पर अपना जलवा कायम रखी है और फिल्म ने ग्लोबल बॉक्स ऑफिस पर दो सौ बावन करोड़ से भी ज़्यादा का आंकड़ा पार पार कर लिया है। वहीं अगर इंडियन सिनेमा की बात करें तो इंडिया में 231 करोड़ से ऊपर की कमाई अब तक फिल्म The Kashmir Files ने कर ली है। वहीं बात अगर करें Kashmir Files की, जो कश्मीरी पर बनी है, उसका मामला अब राज्यसभा में भी पहुंच गया है और राज्यसभा सांसद आम आदमी पार्टी के संजय सिंह ने सोमवार को राज्यसभा में जारी ओवर नोटिस दिया है। इस नोटिस में संजय सिंह ने कहा है कि कश्मीरी पंडितों के पलायन के ऊपर बनी इस फिल्म को यानी कि The Kashmir Files को यूट्यूब पर रिलीज करने और दूरदर्शन पर इसका प्रसारण करने की मांग भी की है। आपको बता दें कि हाल ही में सीएम Arvind kejriwal ने भी ये मांग उठाई थी कि इस फिल्म को यूट्यूब पर डाल देना चाहिए। इसके अलावा मनीष सिसोदिया जो कि आम आदमी पार्टी के नेता हैं और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने भी ये मांग की थी कि इस फिल्म को लोगों को दिखाना चाहिए और 200 करोड़ जिस तरीके से ये मूवी कमाई कर रही है तो उस पे घेरते हुए ये भी उन्होंने कहा कि दो सौ करोड़ को कश्मीरी पंडितों का जो दर्द है वो 200 करोड़ रुपए में Vivek Agnihotri ने बेचा है इस फिल्म के जरिए। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि अगर इतना ही लोगों को फिल्म दिखाना है, सच्चाई से रूबरू करवाना है, तो इस फिल्म को आप यूट्यूब पर डाल दें जिससे कि अधिक से अधिक लोग इस फिल्म को देख सके। जिसके बाद से तमाम लोगों का रिएक्शन सामने आया है। बात अगर फिल्म के डायरेक्टर की करें या फिर फिल्म के एक्टर Anupam Kher की करें, जब से ये फिल्म रिलीज हुई है The Kashmir Files, इसको लेकर के तमाम राजनीतिक नेताओं के बयान सामने आए हैं। ये फिल्म कहने को तो सिर्फ एक फिल्म के तौर पर रिलीज हुई थी, लेकिन इस फिल्म ने अब एक आंदोलन का नाम ले लिया है, एक मूवमेंट का नाम ले लिया है और तरह-तरह की राजनीतिक बयानबाजी, तरह-तरह की कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट इसको लेकर के आ रही है, जहां फिल्म के एक्टर और डायरेक्टर लगातार इस प्रतिक्रिया पर अपना रिएक्शन भी दे रहे हैं और लोगों को मुंहतोड़ जवाब भी दे रहे हैं। हाल ही में विवेक रंजन अग्निहोत्री पर एफआईआर भी किया गया था क्योंकि उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था कि भोपाली मतलब होमोसेक्सुअल या समलैंगिक, जिसको लेकर के मुंबई के वर्सोवा स्टेशन पर उन पर एफआईआर दर्ज करवाया गया था। इसी के साथ ही साथ बात अगर फिल्म की करें तो फिल्म The Kashmir Files बहुत ही कम बजट में बनी है, बहुत बड़ी स्टार कास्ट नहीं है इसमें, लेकिन जो भी स्टार्स हैं, चाहे बात Anupam Kher की करें, पल्लवी जोशी की करें, मिथुन चक्रवर्ती की करें, सभी ने अपने किरदारों के साथ इंसाफ किया है, सभी ने अपने किरदारों को जिया है, जिसकी वजह से ये फिल्म लगातार ब्लॉकबस्टर हिट हो रही है और इस फिल्म को ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर भी घोषित किया जा चुका है। और जिस तरीके से हमने देखा कि पैंडेमिक के बाद से, यानी कि लॉकडाउन के बाद से थिएटर्स ओपन हुए हैं, तो अब तक The Kashmir Files सबसे ज़्यादा कमाई कर चुकी है। इस फिल्म ने अब तक राधेश्याम, बच्चन पांडे और गंगूबाई काठियावाड़ी समेत ट्रिपल आर को भी टक्कर दे रही है और अभी भी उसी पोजीशन में खड़ी है। लगातार ये फिल्म कमाई कर रही है। जब ये फिल्म रिलीज हुई थी तो इसको बहुत ही कम स्क्रीन्स मिला था, लोगों का उतना रिस्पांस नहीं मिला क्योंकि इसका प्रमोशन उस तरीके से नहीं हो पाया था। जहां देखा जाता है कि हर film the Kapil Sharma show में जाती है, कपिल शर्मा खुद उस फिल्मों का प्रमोशन करते हैं, जो बड़े स्टार्स की मूवीज़ होती है उसका प्रमोशन करते हैं, लेकिन Vivek Agnihotri के फिल्म The Kashmir Files को ऐसा कोई प्रमोशनली इवेंट नहीं मिला, कोई ऐसा स्टेज नहीं मिला, कोई ऐसा मंच नहीं मिला जहां पर वो जाकर अपनी फिल्मों को प्रमोट कर सके। इसको लेकर के कपिल शर्मा भी विवादों से घिरे और उन्होंने उनको भी लेकर लोग बुरी तरीके से ट्रोल किया गया कपिल शर्मा को। Twitter पर तो लगातार तीन चार दिनों तक hashtag Kapil Sharma show boycott का भी ट्रेंड चला, जिसके बाद से कपिल शर्मा बुरी तरीके से फंस गए और उनका शो ऑफ एयर हो रहा है, ऐसी खबरें भी मीडिया में आ रही हैं। लेकिन जो शो के मेकर्स हैं उनका कहना ये है कि ये बस अफवाह है, लेकिन सच क्या है ये तो कपिल शर्मा और उनके मेकर्स ही जानते हैं कि क्या सच में ये शो जो है वो बंद होने वाला है या फिर वजह कोई और है। बात करें इस फिल्म की The Kashmir Files की, तो ये अब एक फिल्म ना हो के लोगों के इमोशन के साथ जुड़ गई है। जो तमाम kashmiri pandit हैं या फिर 19 जनवरी 1990 में जो भी घटनाएं उनके साथ हुई है, जिन लोगों के साथ हुई है, वो इस मूवी से बहुत ही जुड़ाव महसूस करते हैं। और जब भी इस फिल्म को लेकर के कोई भी नकारात्मक प्रतिक्रिया दी जाती है तो खुलकर उस चीज़ का विरोध करते हैं। जब देखा गया कि दिल्ली के सीएम ने इस बात को कहा कि इस फिल्म को यूट्यूब पे डाल देना चाहिए, तो तमाम जो kashmiri pandit थे सड़कों पर उतर आए और विरोध करने लगे। उन्होंने रैलियां भी निकाली और kejriwal का जो पोस्टर है उसको फाड़ा गया, उनके पुतले भी जलाए गए, जैसा कि हमने आपको दिखाया था। तो arvind kejriwal का सबसे बड़ा जो झूठ था वो उजागर हो गया है और ये झूठ जो है खुद कश्मीरी पंडितों ने किया है। आपको बता दें, इस बीच प्रवासी शिक्षक संघ यानी कश्मीरी माइग्रेंट टीचर्स एसोसिएशन ने Twitter पर एक प्रेस रिलीज जारी कर kejriwal को बेनकाब कर दिया है। इसमें साफ कहा गया है कि arvind kejriwal झूठ बोल रहे हैं। इस मामले को कई समाचार पत्रों में प्रकाशित रिपोर्टों से भी सत्यापित किया जा सकता है। मालूम हो कि arvind kejriwal ने रविवार यानी कि 27 मार्च को एक इंटरव्यू में कहा था कि मैंने 233 कश्मीरी पंडितों को नौकरी दी है, भाजपा ने क्या किया है।
कश्मीरी पंडितों का मुद्दा बहुत ही संवेदनशील है। हम केंद्र सरकार के साथ मिलकर इस पर काम करने के लिए तैयार हैं, पर इस पर राजनीति बंद होनी चाहिए। आपको बता दें, केजरीवाल का झूठ सोशल मीडिया पर सामने आने के बाद The Kashmir Files के डायरेक्टर Vivek Agnihotri ने अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की है। उन्होंने ट्वीट किया और कहा कि हे भगवान, बहुत ही शर्म की बात है कि कश्मीरी हिंदू शिक्षकों को एक चुने हुए प्रतिनिधि के सफेद झूठ को उजागर करने के लिए इस तरह से सामने आना पड़ा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर झूठ बोलने पर कानून में क्या सजा है, ये उन्होंने ट्वीट करके लोगों को जानकारी दी इस बारे में। आ, आपको ये भी बताना चाहेंगे कि The Kashmir Files को प्रोपेगेंडा और झूठ बताने पर फिल्म के अभिनेता Anupam Kher ने भी kejriwal पर हमला करते हुए ट्वीट कर उन्हें बोला था कि ये बहुत ही शर्मनाक है क्योंकि उन्होंने यह फिल्म नहीं देखी है। ऐसा नहीं है कि उन्होंने पहले भी फिल्मों को टैक्स फ्री नहीं किया है। मुझे लगता है कि उन्होंने हाल ही में 83 टैक्स फ्री की है। अब ये फिल्म टैक्स फ्री से आगे बढ़ चुकी है और ये फिल्म आंदोलन बन गई है, एक मूवमेंट बन गई है। वहीं भाजपा नेता कपिल मिश्रा ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि kejriwal ने नाविका के सामने खुलेआम झूठ बोला कि कश्मीरी पंडितों के बारे में। नाविका ने सफेद झूठ देश को दिखाया, कोई सवाल नहीं पूछा। सच ये है कि kejriwal सरकार कश्मीरी पंडितों के खिलाफ 3 बार कोर्ट गई थी, तीनों बार हारी है। ये वो सच है जो बिका हुआ है, मीडिया कभी नहीं दिखाएगा। kejriwal के बयान पर एक बार फिर करारा जवाब है। दरअसल जिस तरीके से kejriwal ने विधानसभा में इस फिल्म को यूट्यूब पर डालने की सलाह दी थी और इसका मजाक उड़ाया था, तो इस पर Vivek Agnihotri ने पहले ही अपना रिएक्शन दे दिया था, अपनी प्रतिक्रिया पहले ही जाहिर कर दी थी। उन्होंने कहा था कि मैं 20 पॉलिटिशियंस के मुंह नहीं लगूंगा जो कि एक प्रोफेशनल अब्यूज़र है। मैं उन 2 करोड़ लोगों का सम्मान करता हूं जिन्होंने इस फिल्म को देखा है और इसको सराहा है। अभी हाल ही में Vivek Agnihotri ने इस पर एक और इंटरव्यू में कहा कि मैं मूर्खों और शैतान के मुंह नहीं लगता, मैं कोई भी बात कहता हूं तो उसे कुछ लोग तोड़ मरोड़ कर पेश करने की कोशिश करते हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि जिस तरीके से लोग ये मांग उठा रहे हैं कि जो भी आपने फिल्म से कमाया है, यानी कि दो सौ ढाई सौ करोड़ की ये कमाई कर चुकी है ये फिल्म, तो उस पर भी कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जितना आपने इस फिल्म से कमाया है उसे कश्मीरी पंडितों को दिया जाना चाहिए। तो इस बात पर Vivek Agnihotri ने रिएक्ट करते हुए कहा कि जो ये लोग कह रहे हैं उससे kashmiri pandit बहुत ही आहत होते हैं, उनके दिल से आह निकलती है और उनका ये कहना है कि उन्हें भीख नहीं चाहिए बल्कि उन्हें उनका हक चाहिए। ये जो फिल्म है, अब ये फिल्म नहीं है, ये पूरी आंदोलन बन गई है। वो तरह तरीके की इसमें स्टेटमेंट भी आ रही हैं, लोग अपनी प्रतिक्रियाएं जाहिर कर रहे हैं। आपकी इस पूरी खबर को लेकर के क्या प्रतिक्रिया है हमारे साथ ज़रूर साझा करें, हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया बताएं। आगे और भी अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।